हाय फ्रेंड्स, आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल upscinfo24 में स्वागत है। तो दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और खुश होंगे। फ्रेंड्स, ये जो वीडियो है BPSC History का practice set 56 है। तो अगर आप TGT, PGT, LT grade, GIC और असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी कर रहे हैं history सब्जेक्ट से, तो ये वीडियो आपके लिए है। दोस्तों, वीडियो के अंत तक बने रहिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो स्टार्ट करते हैं आज का पहला नंबर क्वेश्चन, जो 41 नंबर से शुरू हो रहा है। क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित राजाओं में से किसका जैन धर्म के प्रति भारी झुकाव था? निम्नलिखित राजाओं में से किसका जैन धर्म के प्रति अधिक झुकाव था, ये आपको बताना है। ऑप्शन ए है दशरथ, ऑप्शन बी है बृहद्रथ, ऑप्शन सी है खारवेल, ऑप्शन डी है हुविक्स। तो इसका जो 41 का है आंसर वो जाएगा आपका खारवेल के साथ। किसके साथ जाएगा दोस्तों? तो ऑप्शन सी हो जाएगा खारवेल। आप आंसर कर लेंगे, खारवेल के साथ जाएगा। ठीक है, तो जो राजा था खारवेल, ऐसा राजा था जो जैन के प्रति अधिक लगाव रखता था, उसका अधिक झुकाव था। व्याख्या देख लीजिए आप। कलिंग का चेदी वंशी शासक खारवेल प्राचीन भारतीय इतिहास के महानतम सम्राटों में से एक था। उड़ीसा, जिसे अब उड़ीसा कहा जाता है, उड़ीसा प्रांत के भुवनेश्वर से 3 मील की दूरी पर स्थित उदयगिरी पहाड़ी की हाथी गुफा, हाथी जो गुफा अभिलेख है, से उसका एक बिना तिथि का अभिलेख प्राप्त हुआ है। यह अभिलेख खारवेल का इतिहास जानने का एकमात्र स्रोत है। इसका जैन धर्म के प्रति भारी झुकाव था। हाथी गुफा अभिलेख प्राकृतिक भाषा में है। जो हाथी गुफा अभिलेख है वो किस भाषा में है, तो उसकी भाषा जो है वो प्राकृतिक भाषा है, इसको भी याद रखने की बात है। 42 नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं, और ये क्वेश्चन आपका बीपीएससी 2016 में पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन है आपका, कलिंग नरेश खारवेल का संबंध था। जो कलिंग नरेश था खारवेल, उसका संबंध किससे था? महामेघ वाहन वंश से, ऑप्शन बी है चेदी वंश से, ऑप्शन सी है सातवाहन वंश से, ऑप्शन डी है रड रठ भोजक वंश से। ई कह रहा है उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। तो उसका वंश क्या हो जाएगा दोस्तों? तो 42 का आपका आंसर जाएगा ई के साथ। किसके साथ जाएगा आंसर? ई के साथ जाएगा। तो इसमें से तो एक आंसर आपको चेदी दिख ही रहा है, दूसरा हमको लग रहा है ए हो जाएगा, तो आंसर आपका ए और बी है। तो इस तरह आप कर लेंगे तो ई ऑप्शन सही हो जाएगा, दो से अधिक हो गया। व्याख्या देख लीजिए। कलिंग के चेदी राजवंश का संस्थापक महामेघ वाहन नामक व्यक्ति था। कलिंग के जो चेदी वंश है उसका जो संस्थापक है वो महामेघ वाहन नामक व्यक्ति था। अतः इस वंश का नाम महामेघ वाहन वंश भी पड़ गया। इस वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक खारवेल हुआ। खारवेल के इतिहास अध्ययन का एकमात्र साधन हाथी गुफा अभिलेख है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 43 नंबर क्वेश्चन है, प्राचीन भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? प्राचीन भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए है चंद्रगुप्त मौर्य को, ऑप्शन बी है पुष्पमित्र को, ऑप्शन सी है आपका कनिष्क को, ऑप्शन डी है समुद्रगुप्त को। तो आंसर क्या हो जाएगा? डी सही हो जाएगा। समुद्रगुप्त को जो है प्राचीन भारत का नेपोलियन कहा जाता है। व्याख्या देख लीजिए। इतिहासकार विसेंट स्मिथ ने अपनी रचना अर्ली हिस्ट्री ऑफ इंडिया में समुद्रगुप्त की वीरता एवं विजयों पर मुग्ध होकर उसे भारतीय नेपोलियन की संज्ञा दी है। तो भारतीय नेपोलियन की संज्ञा किसने दी है? तो विसेंट स्मिथ ने दी है। अब एक क्वेश्चन पुराना हो गया है कि भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है। अब जो पूछा जाएगा यही कि इसने भारत का नेपोलियन किसने कहा है समुद्रगुप्त को, ये पूछ सकता है या किस पुस्तक में है ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो इसको अभी आप याद कर कर चलिएगा कि भारत का जो नेपोलियन है विसेंट स्मिथ ने अपनी पुस्तक अर्ली हिस्ट्री ऑफ इंडिया में कहा है। समुद्रगुप्त की विजयों का वर्णन प्रयाग प्रशस्ति से मिलता है। इसके लेखक जो है हरिसेन हैं। जो प्रयाग प्रशस्ति है उसके लेखक कौन है? तो उसके लेखक हरिसेन हैं। और इसमें जो प्रयाग प्रशस्ति है उसमें किसके विजयों का वर्णन मिलता है? तो समुद्रगुप्त के विजयों का वर्णन मिलता है। यहाँ से तीन चार क्वेश्चन यहाँ से भी आपको मिल गए। अगला है चौवालीस नंबर क्वेश्चन, गुप्त सम्राट जिसने हूणों को पराजित किया था। गुप्त सम्राट जिसने हूणों को पराजित किया था, ये आपको बताना है। ऑप्शन ए है समुद्रगुप्त, बी है चंद्रगुप्त द्वितीय, सी है स्कंदगुप्त, डी है रामगुप्त। तो आंसर आपका जाएगा स्कंदगुप्त के साथ। स्कंदगुप्त ने जो है हूणों को पराजित किया था। और स्कंदगुप्त का एक अभिलेख मिलता है जिसको भीतरी स्तंभ लेख कहते हैं। भीतरी आपका जो गाजीपुर जिला है यूपी का, वहाँ पे मिलता है। तो वही उस वहाँ पे उसमें जिसमें हूणों के आक्रमण के बारे में लिखा गया है। व्याख्या देखिए। हूणों का पहला भारतीय आक्रमण गुप्त सम्राट स्कंदगुप्त के शासनकाल में 455 ईस्वी में हुआ था तथा स्कंदगुप्त के हाथों वे बुरी तरह क्या हुए, परास्त हुए। यूएसआर के अनुसार, यूएस राय के अनुसार इस हूण आक्रमण का नेता खुश खुशनेवाज था। कौन था? खुशनेवाज था। तो इसका ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो हुण आक्रमण हुआ था और जिसमें स्कंदगुप्त क्या है, विजयी हुआ था, तो स्कंदगुप्त के विपरीत हुणों का नेतृत्व किसने किया था? तो खुशनेवाज हो जाएगा। इसको याद करिएगा, रट लीजिए। यह आक्रमण एक धावा मात्र रहा और देश के ऊपर इसका कोई तत्कालिक प्रभाव नहीं पड़ा, किंतु परोक्ष रूप से इसने गुप्त साम्राज्य के जो पतन की गति को तेज कर दिया। स्कंदगुप्त की मृत्यु के बाद पांचवीं शताब्दी के अंत तक अंत तथा छठी शताब्दी के प्रारंभ में उत्तर पश्चिम के कई क्षेत्रों पर हूणों ने कब्जा कर लिया था। आगे चलते हैं।
पैंतालीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं, किस प्रकार की भूमि को अप्रहत कहा जाता है? किस प्रकार की भूमि को अप्रहत कहा जाता है, ये आपको बताना है। तो ऑप्शन ए है बिना सिंचाई बिना जोती हुई जंगली भूमि, बी है सिंचित भूमि, सी है घने जंगल वाली भूमि, डी है जोती हुई भूमि, ई है उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। तो आंसर आपका ए के साथ जा रहा है, बिना जोती हुई भूमि। तो अपराध जो कहा जाता है भूमि का एक प्रकार है अपराध, तो वो अपराध उसे कहा जाता है जो बिना जोती हुई जंगली भूमि होती है, उन्हीं को क्या बोला जाता है, अपराहत बोला जाता है। ये याद रखिएगा। व्याख्या देख लीजिए, वही बात है व्याख्या में, बिना जोती हुई भूमि वह भूमि जिस पर खेती न की गई हो, अपराध भूमि कहा जाता है। यह गुप्तकालीन राजस्व व्यवस्था का एक पद था, टर्म था, इसको याद रखिएगा। आगे चलते हैं, अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, छियालीस नंबर क्वेश्चन आपका, चीनी यात्री सुंगयून ने भारत की यात्रा की थी। चीनी यात्री सुंगयून ने भारत की यात्रा कब की थी, ये आपको बताना है। ऑप्शन ए है 515 से 520 ईस्वी तक, ऑप्शन बी है 525 से पाँच सौ उनतीस ईस्वी तक, ऑप्शन सी है 545 पाँच सौ बावन ईस्वी तक, ऑप्शन डी है पाँच सौ बानवे से पाँच सौ संतानवे ईस्वी तक, और ऑप्शन ई है उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। तो छियालीस का जो आंसर जा रहा है वो ए के साथ जा रहा है, 515 से 520। जो चीनी यात्री सुयंग यून आया था वो भारत में 515 से 520 के ईस्वी के मध्य आया था, और सुंग यून जो कहाँ का था तो चीन का था। इस बात को याद रखिएगा, ये बार बार पूछ लेता है। चीनी यात्री सुंग यून 518 में भारत आया। इसने अपने तीन वर्षों की यात्रा में बौद्ध धर्म की प्रतियां एकत्रित की, जो प्रतियां थीं उसके वो ही क्या किया, एकत्रित किया तीन वर्षों में, ये भी याद रखना है। सैतालीस नंबर क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन है, हर्षवर्धन के शासनकाल में किस चीनी यात्री ने भारत की यात्रा की थी? ये तो आंसर सभी लोग जानते होंगे। इसका ऑप्शन ए है फाह्यान, ह्वेनसांग, इत्सिंग, तारा तारानाथ। तो आंसर क्या हो जाएगा, ह्वेनसांग हो जाएगा। हर्षवर्धन के शासनकाल में ह्वेनसांग जो है भारत आया था, इसको आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, इसका व्याख्या देख लीजिए। हर्षवर्धन के समय हर्षवर्धन के समय की सर्वप्रमुख घटना चीनी यात्री ह्वेनसांग के भारत आगमन की है। उसकी उत्कृष्ट अभिलाषा महात्मा बुद्ध के चरण चिन्हों द्वारा पवित्र किए गए स्थानों को देखने एवं पवित्र बौद्ध ग्रंथों का अध्ययन करने की थी।
जो उस दिनों भारत में सुलभ थे। इस उद्देश्य की पूर्ति हेतु उसने तांग शासकों की राजधानी चंगन से भारतवर्ष के लिए छह सौ उनतीस में प्रस्थान किया। अपनी भारत यात्रा के ऊपर उसने एक ग्रंथ लिखा है जिसे कहते हैं सी यू की कहा जाता है। तो इसको याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है आपका, ये जो दिख रहा है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो इसको याद रखिएगा कि उसकी जो पुस्तक है उसके पुस्तक का क्या नाम है, तो सी यू की नाम है, ये याद रखिएगा। ह्वेनसांग द्वारा जो लिखी गई पुस्तक है एक, जिसमें उसके भारत में जितना उसने यात्रा की है या पूरी यात्रा जो की है उस यात्रा का उसमें विवरण है सी यू की में। और अधिकांश इसमें भारत के ऊपर जितनी भी यात्रा की है, भारत यात्रा के ऊपर उसने एक ग्रंथ लिखा जिसका नाम ही क्या था, सी यू की। इसको याद करिएगा, अब ये सब क्वेश्चन पूछेगा और ये सब क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है तो इसलिए जरूर याद रखिएगा। कल्हण की पुस्तक का क्या नाम है? कल्हण की पुस्तक का क्या नाम है? अर्थशास्त्र, इंडिका, पुराण, राजतरंगिणी। तो आंसर हो जाएगा आपका राजतरंगिणी। अर्थशास्त्र चाणक्य का है, इंडिका जो है मेगस्थनीज का है, तो इसको भी याद रखिएगा। आगे चलते हैं, इसकी व्याख्या को थोड़ा सा देख लेते हैं। कल्हण ने राजतरंगिणी में कश्मीर का इतिहास लिखा है। तो राजतरंगिणी में किसका इतिहास लिखा गया है? कश्मीर का इतिहास लिखा गया है। कल्हण ने राजतरंगिणी में कश्मीर का इतिहास लिखा है, इस बात को न भूलें। इस ग्रंथ की रचना कल्हण ने जय सिंह के शासनकाल में की है। अब ये भी क्वेश्चन पूछता है कि राजतरंगिणी की जो रचना की गई थी वो किसके शासनकाल में की गई थी, तो जैसे ही मालूम होगा कि यह कल्हण ने की थी तो किसके शासनकाल में, जय सिंह के शासनकाल में की थी, इसको आप याद रखिएगा। चंद्रगुप्त मौर्य के प्रधानमंत्री चाणक्य ने राजनीति शास्त्र पर प्रसिद्ध ग्रंथ अर्थशास्त्र की रचना किया था, ये भी याद रखिए। आगे चलते हैं, एक उनचास नंबर क्वेश्चन है और ये बीपीएससी 16 में पूछा गया क्वेश्चन है। उदंतपुर शिक्षा केंद्र निम्न में से किस राज्य में अवस्थित है? जो उदंतपुर शिक्षा केंद्र है वो किस राज्य में स्थित है ये बताना है। ऑप्शन ए है बंगाल, बी है बिहार, सी है गुजरात, डी है तमिलनाडु, ई है उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। तो आंसर हो जाएगा आपका बिहार में। कहाँ है उदंतपुरी शिक्षा केंद्र? बिहार में स्थित है। इसको आप जरूर नोट कर कर चलिएगा। व्याख्या देख लेते हैं दोस्तों। उदंतपुरी, थोड़ा और ऊपर करते हैं। उदंतपुर जिले, सॉरी उदंतपुर जिसे उदना उदनापुर भी कहा जाता है, सॉरी उदंतपुर जिसे उदनापुर भी कहा जाता है, प्राचीन काल में एक प्रमुख शिक्षा केंद्र था। यह बिहार राज्य में अवस्थित है। इसकी स्थापना जो है पाल वंश के शासक गोपाल ने की है। तो गोपाल ने क्या की है? उदंतपुर की स्थापना की है, जो उदंतपुर विश्वविद्यालय पूछ सकता है या उदंतपुर, तो इसको याद रखिएगा। इसको किसने किया है? गोपाल ने किया है। और विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना धर्मपाल ने किया था। और इसके बाद नालंदा तो कुमार, कुमार ऐसे कुछ है, तो कुमार वो किए थे, तो याद रखिएगा। पचास नंबर क्वेश्चन देखते हैं।
कुमार गुप्त, हाँ नालंदा विश्वविद्यालय कुमार गुप्त ने किया था। विक्रमशिला जो है उसको धर्मपाल ने किया था। और इसके बाद आपका जो ये उदंतपुरी है उसको आपके गोपाल ने किया है, तो इसको याद रखिएगा। कर्नाट वंश का संस्थापक कौन था? इस समय क्वेश्चन बीपीएससी में पूछा गया था, pcs जो हुआ था कर्नाट वंश से संबंधित एक क्वेश्चन था। तो कर्नाट वंश का संस्थापक कौन था? न्यायदेव, नरसिंह देव, विजयदेव, हरिदेव, उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। तो आंसर आपका जाएगा न्यायदेव। न्यायदेव जो थे नान्य, सॉरी नान्यदेव, नान्यदेव। तो कर्नाट वंश के जो संस्थापक है उनका नाम है नान्यदेव, याद रखिएगा। व्याख्या देख लीजिए इसका थोड़ा सा। कर्नाटक वंश के संस्थापक नान्यदेव, इनका जो शासनकाल है एक हजार संतानवे से अंठानवे ईस्वी तक। तो कर्नाटक वंश के संस्थापक जो हैं नान्यदेव हैं और ये एक हजार संतानवे से एक सौ अंठानवे ये इनका काल रहा है, मतलब ये इसमें ये शासक थे इतने वर्ष तक। वे एक महान योद्धा थे। नान्यदेव ने कर्नाटक की राजधानी सिमरावगढ़ को बनाया था। तो जो नान्यदेव हैं, नान्यदेव, उन्होंने कर्नाटक की राजधानी कर्नाट, कर्नाट, कर्नाट इसको याद रखिएगा, कर्नाटक की राजधानी सिमरावगढ़ है। कर्नाट वंश का शासनकाल मिथिला का स्वर्ण युग कहा जाता है। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। कर्नाट वंश का शासनकाल जो होता है मिथिला का स्वर्ण युग कहा जाता है, मतलब एक हजार संतानवे से तेरह सौ पच्चीस ईस्वी तक का जो शासक है, मतलब काल है, उस काल को मिथिला का स्वर्ण युग कहा जाता है। तो फ्रेंड्स ये थे आपके टोटल दस क्वेश्चन और उनके व्याख्या जो आने वाले किसी भी एग्जाम में अति महत्वपूर्ण साबित होंगे। और आपको बीपीएससी का एग्जाम दे रहे हैं तो आपको ये मालूम होना चाहिए कि बिहार pcs जो होता है किस लेवल का क्वेश्चन पूछता है। टफ तो नहीं पूछेगा कि इतना टफ पूछ दे, लेकिन आपके लिए लुसेंट भी पर्याप्त होगा। घटना चक्र का कोई बुक खरीद लीजिए या यूथ कंपटीशन का खरीद लीजिए, किरण का मिलता है उसका खरीद लीजिए, किसी का भी खरीद लीजिए जिसमें आपको रुचि हो और उसी को पढ़िए। कोई एक बुक खरीद लीजिए जो भी आपको अच्छा लगे, एक दो से काम चल जाएगा आपका history का। और किताब ज़्यादा पढ़िए दोस्तों। चैनल पे यूट्यूब पे आप उतना फोकस ना करें, जब खाली टाइम मिलता है तब आप यूट्यूब देखा करिए, जिससे कि आपका रिवीजन किताब से होना अधिक ज़रूरी है। इस तरह तो मान लीजिए आप चैनल पे किसी का भी देखते रहिए जो आपको पसंद आता है। धन्यवाद दोस्तों।